नमस्कार दोस्तों हमारे यूटूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आप देख रहे हैं महाविलोक्टोनिक्स एनलेक्टिकल यूटूब चैनल आज का हमारा टोपिक रहेगा ये दो हमारे कैपिश्टर हैं इनके डिफ्रेंस के बारे में इनकी वर्किंग के बारे में ये किस चीज से बने हुए हैं इनमें क्या डिफ्रेंस है और इनका क्या वर्किंग है तो दोस्तो अभी तक आपने मेरा चैनल सस्क्राइब नहीं किया तो चैनल को सस्क्राइब कर लें साथ में बेल आइकन की घंटी भी दवा दें जिस्चाने वाला नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाए चलो हम सबसे पहले लक्तोलेटिक कैपिस्टर ले लेते हैं यह जो हमारा लक्तोलेटिक कैपिस्टर है और यह सरामिक कैपिस्टर है इसमें दो डिफ्रेंस होते हैं तो यह देख ले लक्तोलेटिक कैपिस्टर देखें सबसे पहले आप यह लक्तोलेट और एक oxide plate से बना हुआ होता है और अब इसकी working देख लीजे जो इसकी ये working है working इसकी AC जो हमारी AC है AC को filter करता है नमबर दो ये अपने अंदर थोड़ी सी voltage control करता है ये backup देता है और backup देके कोई चीज जैसे light गई या कुछ भी उसकी इसको control करता है control करके फिर एकदम major हो जाती है same voltage वो उसको देता है तो हमारा electrolytic capacitor का ये work होता है इसके बाद आता है ये हमारा ceramic capacitor तो ये हमारा ceramic capacitor है ceramic capacitor जो होता है ये भी मेरी दो प्लेट से बना हुआ होता है वो conductivity plate होती है दो conductivity plate के बीच में जो भी material बना हुआ ये होता है ये मेरा ceramic capacitor है और ceramic का जो काम है इस frequency को control करता है frequency घटाता है frequency बढ़ाता है ये इसका work है और कहीं spike आती है AC की spike आती है इसको भी ये रोकता है तो दोस्तो ये जो हमारे दो कैपिश्टर है इनकी यही आज की working थी यही इनमें एक difference है वीडियो को जादा से जादा लाइक करना शेयर करना और अभी तक आपने channel को subscribe नहीं किया तो channel को subscribe कर ले तो दोस्तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद जै हिन जै भारत